Hello students, welcome to our YouTube channel. हम B.Sc पार्ट थर्ड के थर्ड पेपर Numerical Analysis के बारे में अध्ययन कर रहे थे। इसके अंतर्गत हम बीजीय एवं अबीजीय समीकरणों के Roots निकालने की विधियों के बारे में पढ़ रहे थे। इसके अंतर्गत हमने बाइसेक्शन मेथड अर्थात द्विविभाजन विधि के बारे में पिछली क्लास में डिस्कस किया था। अब हम समीकरणों के मूल निकालने की अन्य विधियों के बारे में अध्ययन करेंगे। ये सारी विधियाँ न्यूमेरिकल्स विधियाँ हैं, यानी न्यूमेरिकल्स मेथड है किसी भी इक्वेशन के Roots निकालने के लिए। तो यहाँ पर हम रेगुला फाल्सी मेथड के बारे में अर्थात मिथ्या स्थिति विधि को पढ़ेंगे। मिथ्या स्थिति विधि का फॉर्मूला इमेज में दिखाए अनुसार इस प्रकार हम प्रथम सन्निकटन प्राप्त कर सकते हैं। X one is equal to x one plus x two minus x one modulus of y one upon modulus of y one plus modulus of y two. और इसी प्रकार हम द्वितीय सन्निकटन एवं तृतीय सन्निकटन एवं उत्तरोत्तर सन्निकटन को प्राप्त कर सकते हैं। यह विधि मिथ्या स्थिति, यह भी लगभग बाइसेक्शन जो विधि थी, बाइसेक्शन जो मेथड था, उसके समान ही है। इस विधि में हम एक एग्जाम्पल को लेते हैं और उसको हल करके इसको समझते हैं कि मिथ्या स्थिति विधि किस प्रकार कार्य करती है। अर्थात मिथ्या स्थिति विधि के द्वारा हम किसी समीकरण के मूल किस प्रकार ज्ञात करते हैं। तो देखिए, हमारे पास में एक इक्वेशन है, find the real Roots of the equation x log x base 10 minus 1.2 is equal to 0। ये हमारे पास में एक इक्वेशन है, इसका हमें पाँच दशमलव स्थानों तक, इसके मूल का पाँच दशमलव स्थानों तक मान ज्ञात करना है।
तो सर्वप्रथम यहाँ पर हमें दो बिंदु इस प्रकार फाइंड करने हैं कि जिस पर इस फलन का, सॉरी, इस जो पॉलिनोमियल है इसका मान पॉजिटिव एवं नेगेटिव आए। तो यहाँ जब हम इसको एफ एक्स मानते हैं, f x is equal to x log x base ten minus one point two, तो यहाँ जब हम x बराबर दो रखते हैं तो हमें two log two base ten minus one point two एवं लॉग टू बेस टेन की value three point three zero one zero three हमारे पास में साइंटिफिक कैलकुलेटर के द्वारा प्राप्त की जा सकती है। इस पेपर में हमारे पास में साइंटिफिक कैलकुलेटर अलाउ है, तो साइंटिफिक कैलकुलेटर के द्वारा हम यहाँ पर लॉग की वैल्यू प्राप्त कर सकते हैं। तो यहाँ से जब हम x बराबर दो इस पॉलिनोमियल में रखते हैं तो हमारे पास में वैल्यू आती है नेगेटिव, अर्थात f two is equal to minus point five nine seven nine four, जो कि ऋण चिन्ह की है। तथा जब हम x बराबर तीन रखते हैं तब हमारे पास में वैल्यू आती है point two three one three six, जो कि पॉजिटिव साइन की है। इनको हमने समीकरण नंबर एक एवं समीकरण नंबर दो नाम दिए। अब चूंकि समीकरण नंबर एक तथा दो विपरीत चिन्ह के हैं, अर्थात जो इस समीकरण के मूल होंगे वह x बराबर दो तथा x बराबर तीन के मध्य स्थित होगा। अतः प्रथम सन्निकटन सन्निकटन निकालने के लिए हमारे पास में x1 बराबर तो दो हो जाएगा एवं x2 बराबर थ्री हो जाएगा। तो जब हम इस प्रथम सन्निकटन फॉर्मूले में वैल्यू रखते हैं x1 और x2 की तथा x1 के करस्पॉन्डिंग वैल्यू y1 की और x2 के करस्पॉन्डिंग वैल्यू y2 की, तो हमारे पास हमारे पास में इस समीकरण का प्रथम सन्निकटन मूल प्राप्त होगा, जो कि हम चित्र में दिखाए हुए अनुसार ज्ञात कर सकते हैं। हमने यहाँ पर वैल्यू पुट की x1 की टू तथा सॉरी x1 की टू एवं x2 की थ्री।
तो हम जब वैल्यू प्राप्त करते हैं इसकी तो हमारे पास में वैल्यू आती है प्रथम सन्निकटन की 2.721। इसको हमने समीकरण नंबर चार नाम दिया। अब हम यहाँ देखते हैं कि जो प्रथम सन्निकटन है इस पर फलन की वैल्यू क्या होगी। तो हम यहाँ पर जब हम प्रथम सन्निकटन अर्थात 2.721 की वैल्यू फलन में रखते हैं तो हमें ऋण चिन्ह प्राप्त होता है, अर्थात हमारे पास में जो मूल होगा समीकरण का वह समीकरण नंबर पाँच एवं समीकरण नंबर दो, जो कि हमारे पास में धन चिन्ह था, यानी x बराबर तीन एवं x बराबर 2.721, इनके मध्य में हमारे पास में जो द्वितीय सन्निकटन है वह प्राप्त होगा। और द्वितीय सन्निकटन प्राप्त करने के लिए हम वापस फॉर्मूले का यूज़ करते हैं और वापस फॉर्मूले का जब हम यूज़ करते हैं तो हमारे पास में x two is equal to जो हमारे पास में एक्स वन है वह एक्स वन हो जाएगा two point seven two one तथा एक्स थ्री है वह हो जाएगा थ्री। और वापस जब हम इस फॉर्मूले में वैल्यूज़ पुट करते हैं तो हमारे पास में इक्वेशन नंबर सिक्स प्राप्त होती है तथा इक्वेशन नंबर सिक्स यानी हमारे पास में द्वितीय सन्निकटन प्राप्त होता है। अब वापस हम द्वितीय सन्निकटन की जो प्राप्त वैल्यू है वह फलन में रख के देखते हैं और पता लगाते हैं कि यह हमारे पास में वैल्यू पॉजिटिव आती है या नेगेटिव आती है। तो जब हम इसको रखते हैं वैल्यू को, द्वितीय सन्निकटन की वैल्यू को, तो हमारे पास में वापस ऋण चिन्ह प्राप्त होता है। और जब हमारे पास में ऋण चिन्ह प्राप्त होता है उसको हमने समीकरण नंबर सात नाम दिया, तब हमारे पास में जो वैल्यू है, जो हमारे पास में समीकरण का मूल है वह मूल पॉजिटिव वैल्यू और नेगेटिव वैल्यू जिस पॉइंट पर हमें प्राप्त होती है उसके मध्य में स्थित होगा। अर्थात हमारे पास में मूल जो है समीकरण का वह x बराबर तीन एवं x, क्योंकि x बराबर तीन पर वैल्यू पॉजिटिव है तथा जो हमारे पास में द्वितीय सन्निकटन से जो वैल्यू आई उस पर वैल्यू नेगेटिव है, तो जो <clears throat> हमारे पास में अभिष्ट मूल है, जो रिक्वायर्ड है, जो उत्तरोत्तर जो हम प्राप्त कर रहे हैं मूल, वह मूल x बराबर तीन एवं x बराबर two point seven four zero two के मध्य स्थित होगा।
तो हमने वापस 2.7402 को हमने x1 माना तथा x x3 को हम थ्री को हमने x3 की वैल्यू माना और वापस हमने जो हमारा फॉर्मूला है रेगुला फाल्सी का जो अप्रोक्सीमेशन फार्मूला है उस फॉर्मूले में वापस वैल्यू पुट की तो हमारे पास में वैल्यू प्राप्त हुई 2.7064। तो यहाँ हम देखते हैं कि जो हमारे पास में उत्तरोत्तर जो सन्निकटन प्राप्त हुआ वह एक्स थ्री यानी तृतीय सन्निकटन एवं द्वितीय सन्निकटन तकरीबन या लगभग समान है। तो यहाँ पर हम जो तृतीय सन्निकटन प्राप्त हुआ उसी को हम इस समीकरण का अभिष्ट मूल मान सकते हैं और इसी को हम इसका आंसर लिख सकते हैं। तो इस प्रकार हम रेगुला फाल्सी मेथड के द्वारा किसी भी बीजीय समीकरण के या अबीजीय समीकरण के मूल को प्राप्त कर सकते हैं। इसके आगे हम पढ़ते हैं Newton Raphson method. Newton Raphson method में हमारे पास में फॉर्मूला होता है कि x n plus one is equal to x n minus f of x n upon f dash x n. जो हमारे पास में न्यूटन रैप्सन फार्मूला है यह एक तरह से इटरेशन मेथड है या इटरेशन फार्मूला है, अर्थात हमारे पास में हमें एक पॉइंट की ज़रूरत होगी तथा उस पॉइंट की सहायता से हम आगे सन्निकटन मानों को प्राप्त कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम इस पर डिपेंडेंट एक सवाल देखते हैं। ये सवाल इम्पोर्टेंट है, एग्ज़ाम में कई बार आया हुआ है, आपको भी इस सवाल पे ध्यान देना है। तो हमारे पास में एग्जाम्पल है कि न्यूटन रैप्सन विधि से x four minus x minus ten is equal to zero का एक्स बराबर दो के समीप वाला मूल तीन दशमलव स्थानों तक ज्ञात कीजिए। तो प्रश्नानुसार एफ एक्स हमारे पास में x four minus x minus ten दिया हुआ है। अब चूंकि फॉर्मूले में हमें प्रथम अवकलज की ज़रूरत पड़ेगी तो हम यहाँ पर इस फलन का प्रथम अवकलज निकालते हैं, जो कि हमारे पास में एफ डैश एक्स बराबर four x cube minus one प्राप्त होता है। अब हमारे पास में सन्निकटन मान यानी अप्रोक्सीमेट वैल्यूज़ प्राप्त करने के लिए हम न्यूटन रैप्सन फॉर्मूले का यूज़ करते हैं, जो कि एक्स एन प्लस वन बराबर x n minus f of x n upon f dash x n होता है। इसमें हमने जब वैल्यूज़ पुट की तो हमारे पास में आया is equal to x n minus f of x n की वैल्यू हमने पुट की x n four minus x n minus ten upon f dash x n that is four x n cube minus one. इसको जब हम सॉल्व करते हैं तो हमारे पास में कुछ समीकरण नंबर एक प्रकार का एक्सप्रेशन प्राप्त होता है सिंप्लीफाई करने पर। तो हमारे पास में एक्स एन प्लस वन बराबर three x n four plus ten upon four x n cube minus one यह प्राप्त होता है। अब चूँकि यहाँ पर हमें सवाल में दिया हुआ है कि x बराबर दो के समीप वाला मूल प्राप्त करना है तो हमारे पास में जो प्रथम मूल होगा यानी प्रथम सन्निकटन है उसको हम दो मान के चलते हैं, यानी एक्स जीरो बराबर हम दो मान के चलते हैं। अब चूँकि यहाँ एक्स जीरो बराबर दो दिया हुआ है, अतः जो आगे आने वाले सन्निकटन हैं उनको हम इस फॉर्मूले के अनुसार निकाल सकते हैं। यहाँ पर हमने n की वैल्यू ज़ीरो पुट की तो हमारे पास एक्स वन मिला तथा हमारे पास में फॉर्मूला हुआ three x zero raise to the power four plus ten upon four x zero cube minus one. यहाँ एक्स जीरो की वैल्यू टू पुट करते हैं हम तो हमारे पास में समीकरण नंबर दो अर्थात one point eight seven one प्राप्त होता है। इसी प्रकार द्वितीय सन्निकटन में n बराबर वन प्रतिस्थापित करने पर हमें द्वितीय सन्निकटन प्राप्त होता है, जो कि एक्स टू बराबर वन पॉइंट एट फाइव सिक्स प्राप्त होता है। और इसी प्रकार तृतीय सन्निकटन प्राप्त करने के लिए हम n बराबर टू प्रतिस्थापित करते हैं, जो कि हमें एक्स थ्री बराबर three x two raise to the power four plus ten upon four x two raise to the power three minus one. यहाँ पर एक्स टू की वैल्यू जो हमें प्रीवियसली प्राप्त हुई है समीकरण नंबर तीन से, वो वैल्यू पुट करते हैं तो हमारे पास में वैल्यू आती है थ्री ब्रैकेट में one point eight five six raise to the power four plus ten upon four bracket में one point eight five six raise to the power three minus one. या जब इसको सॉल्व करते हैं तो हमारे पास में value x three is equal to one point eight five six ही प्राप्त होती है। और चूँकि हमारे पास में एक्स टू वैल्यू भी यही प्राप्त हुई एवं एक्स थ्री वैल्यू भी यही प्राप्त हुई, और हमें जो सवाल है उसमें जो मूल है वह दशमलव के तीन स्थानों तक ही पूछा गया है कि x बराबर दो के समीप वाला तीन दशमलव स्थानों तक ज्ञात कीजिए। तो हमारे पास में समीकरण नंबर तीन एवं समीकरण नंबर चार समान ही है, तो हम इसी को अभिष्ट मूल मान के चलते हैं। तो हमारे पास में अतः अभिष्ट मूल 1.856 प्राप्त होता है। तो इस प्रकार हम न्यूटन रैफसन विधि के द्वारा भी बीजीय समीकरण या अबीजीय समीकरणों के मूल या सन्निकटन मूल हम प्राप्त कर सकते हैं। और ये दोनों ही विधियाँ हमारे यूनिवर्सिटी एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इम्पोर्टेंट है, तो इसको आपको ज़रूर करनी है, इस पर आपको ध्यान ज़रूर देना है। तो आज इन दोनों विधियों के बारे में आप सवाल कीजिएगा और आगे वाले वीडियोस में मैं आपको इन्हीं से रिलेटेड कुछ अलग विधियाँ और बताऊंगा एवं फिर इसके बाद में हम कुछ नेक्स्ट, जो नेक्स्ट चैप्टर है उस नेक्स्ट चैप्टर में के बारे में डिस्कस करेंगे। Thank you, thank you very much.